Hello, welcome once again my dear students. मैं आपका टीचर प्रतीक द्विवेदी और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel study for win पर। तो दोस्तों, जैसा आपको पता है कि मेरे प्रीवियस वीडियो में जिसमें हम लोग हिंदी भाषा और उसके इतिहास के बारे में पढ़ रहे थे, तो प्रीवियस वीडियो में आप लोगों ने आ, हम लोगों ने कवर किया था आ, जो उत्तर प्रदेश की जितनी भी बोलियां हैं वो किस किस क्षेत्र में किस किस ज़िले में बोली जाती हैं। इसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था कि कौन कौन से अपभ्रंश हैं, अपभ्रंश के सारे नाम पढ़े थे हम सभी ने। इसके बाद हम लोगों ने ये भी पढ़ा था कि राष्ट्रभाषा क्या होती है, राजभाषा क्या होती है, राज्य भाषा क्या होती है, टकसाली भाषा क्या होती है, है ना। तो ये सभी मानक भाषा क्या होती है, ये सभी हम लोग अपने प्रीवियस वीडियो में कवर कर चुके थे। अब आज हम लोग जो टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, आज ये चैप्टर का दी एंड हो जाएगा। इस चैप्टर में अभी हम लोग पढ़ेंगे, शुरुआत करेंगे विभाषा से, ठीक है, विभाषा। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे, जब ये खत्म हो जाएगा इसके तुरंत बाद ही हम लोग इसी टॉपिक, मतलब इस टॉपिक का जो लास्ट, इस चैप्टर का जो लास्ट टॉपिक रह गया है, हिंदी और संविधान, हिंदी भाषा का जो संविधान में क्या महत्व है, कहाँ कौन से अनुच्छेद में कौन कौन सी बातें कही गई हैं, ये सभी कुछ हम लोग आज ही इस वीडियो में कवर करेंगे। और लास्ट में मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी कराऊंगा, तो दोस्तों वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। तो चलिए अब हम लोग बिना देर करते हुए शुरू करते हैं आज का पहला टॉपिक। तो पहला टॉपिक क्या है? पहला टॉपिक है विभाषा। तो दोस्तों विभाषा क्या होता है कि जब किसी बोली में किसी बोली में साहित्य की रचना होने लगती है तो वो विभाषा कहलाती है। जब किसी बोली में साहित्य की रचना होने लगती है वो विभाषा कहलाती है। तो आप डेफिनेशन इससे लिख सकते हैं कि जब किसी बोली में साहित्य की रचना होने लगे तो उसे हम विभाषा कहते हैं। अब ये विभाषा जो है वो तीन भागों में, हिंदी की जो विभाषा है उसको हमने तीन भागों में बांटा है। कैसे बांटा है? सबसे पहले आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, तीन भागों में बटी है। पहली तो है अपनी ब्रज भाषा, ठीक है, ब्रज भाषा अपनी जो है पहली विभाषा बोलेंगे। इसके बाद जो दूसरी है वो है अवधी, अवधी, और तीसरी है खड़ी बोली। तो हमें मुख्य तौर पर इन तीन जो विभाषा ये तीन प्रकार से है, पहली ब्रज, दूसरी अवधी, तीसरी है खड़ी बोली। इन तीनों के बारे में हमें डिस्कस करना है। थोड़ा थोड़ा एक एक लाइन के जो क्वेश्चंस फंस सकते हैं वो आप वो मैं आपसे अभी डिस्कस कर देता हूँ। तो सबसे पहला तो क्वेश्चन यही है कि इनमें से कौन सी भाषा के अंतर्गत नहीं आती, और आपसे क्वेश्चन में रख दिया जाए ब्रज, अवधी, खड़ी बोली, कन्नौजी, तो आपका राइट ऑप्शन आप क्या लगाएंगे? कन्नौजी, ठीक है। और आपको पता होगा कि विभाषा क्या होती है, जब साहित्य की रचना होने लगे, जब किसी बोली में, तो ये जो तीन बोलियां लिखी हैं इन तीनों बोलियों में साहित्य की रचना हुई है, इसीलिए इन तीनों को विभाषा की कैटेगरी में रखा गया है। अब जरा एक एक और लाइन देखिए इनके बारे में। हम सबसे पहले ब्रज की बात करेंगे। <clears throat> तो ब्रज जो है हमारी आ, वो है काव्य भाषा। ब्रज को हम लोग बोलते हैं काव्य भाषा, है ना, इसमें काव्य की रचना हुई है, ओके। और फिर हम बात करेंगे अवधि, ये भी हमारी एक तरीके से काव्य भाषा ही है, काव्य भाषा, ठीक। अब लास्ट में बोलते हैं खड़ी आ, खड़ी बोली, इसको हम लोग बोलते हैं ये गद्य एवं काव्य दोनों की भाषा है। खड़ी बोली गद्य एवं काव्य दोनों की ही भाषा है, ओके। अच्छा, एक और चीज़ दोस्तों, खड़ी बोली को कहीं कहीं पे नाम कौरवी भी दिया जाता है। क्या नाम दिया जाता है? कौरवी, कौरवी, ओके। क्वेश्चन में आ जाता है, जैसे कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछ दूं एक कि कौरवी कौन सी हिंदी की उपभाषा से ताल्लुक़ रखती है। अब आप बोलेंगे कौरवी तो सर कौरवी बोली तो आपने किसी उपभाषा में लिखाई ही नहीं थी, बट आप याद करिए मैंने जितनी भी उपभाषाएं लिखाई थी उसमें से पश्चिमी हिंदी में मैंने आपको बताया था कि पश्चिमी हिंदी में खड़ी बोली आती है। तो फिर पश्चिमी हिंदी में जब खड़ी बोली आती है तो कौरवी भी वहीं आती है, क्योंकि कौरवी और खड़ी बोली एक ही मतलब है, ओके। तो ब्रज भाषा में ब्रज ब्रज को हम लोग बोलते हैं काव्य की भाषा है, अवधि को हम बोलते हैं काव्य की भाषा है, और खड़ी बोली गद्य एवं काव्य दोनों की भाषा है। अब एक एक और क्वेश्चन इससे बन सकता है ब्रज और अवधि से, वो ये बन सकता है कि ब्रज या काव्य भाषा के जो प्रमुख कवि हैं वो कौन हैं, प्रमुख और प्रसिद्ध कवि, तो वो हैं हमारे सूरदास जी, ठीक है। तो ब्रज बोली या ब्रज ब्रज विभाषा में काव्य की रचना के सबसे प्रसिद्ध कवि हैं सूरदास जी। अब आप तुरंत बोलेंगे कि वैसे ही अवधि में जो काव्य भाषा है तो अवधि के प्रमुख कवि कौन माने जाते हैं, तो ये भी सिंपल है, आप सभी ने नाम सुना होगा, तुलसीदास जी, तुलसीदास जी, ठीक है ना। तो ब्रज के या काव्य भाषा के, ब्रज की जो काव्य भाषा है उसके प्रसिद्ध कवि हैं सूरदास जी, और अवधि की जो काव्य भाषा है उसके प्रसिद्ध कवि हमारे जो हैं प्रसिद्ध हैं सबसे, वो है तुलसीदास जी। तो बेटा जितने भी ये विभाषा से रिलेटेड क्वेश्चंस बन सकते हैं वो इतने ही बन सकते हैं जितने मैंने अभी आपको बताया। सबसे पहले विभाषा क्या होती है, दूसरी विभाषा के अंतर्गत कौन कौन सी ऐसी बोलियां हैं जिनमें साहित्य की रचना हुई है, तो वो आ, हिंदी में अपनी ब्रज है, अवधी है और खड़ी बोली है। खड़ी बोली का दूसरा नाम कौरवी भी है। ब्रज में काव्य की रचना हुई है, अवधी में भी काव्य की रचना हुई है और खड़ी बोली में हम बोलते हैं गद्य एवं काव्य दोनों की रचना हुई है। इसी के बाद क्वेश्चन ये भी बनता है कि ब्रज के प्रसिद्ध कवि कौन है? सूरदास जी। अवधी के प्रसिद्ध कवि कौन है? तुलसीदास जी। ये भी एक मेन क्वेश्चन बनते हैं, आप लोगों ने कई बार पेपर दिया होगा तो उसमें कुछ क्वेश्चंस किए हुए होंगे ऐसे, ठीक है। अब दोस्तों जैसा कि मैंने आपको अभी विभाषा पढ़ा दिया है, अब मैंने आपसे बोला था कि इसके बाद हम लोग तुरंत पढ़ेंगे कि हिंदी और संविधान, हिंदी का क्या संविधान से लेना देना है, अपने इंडियन संविधान कॉन्स्टिट्यूशन से क्या लेना देना है। उसके पहले हम लोग थोड़ा सा एक दो मिनट का डिस्कशन करेंगे जो हम लोगों ने पढ़ी थी जब संस्कृत से आधुनिक हिंदी तक का जो विकास हुआ या सरलीकरण हुआ है, उसमें बीच में आई थी पाली, प्राकृत और अपभ्रंश। इनके बारे में भी कुछ क्वेश्चंस बन सकते हैं, तो उनको भी हम लोग थोड़ा थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं दो दो लाइन में कि पाली, प्राकृत और अपभ्रंश को क्या डिस्कशन है। मैंने आपको ये बता दिया था पाली, प्राकृत और अपभ्रंश, इन सबका कालखंड कब से कब तक का रहा है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस और भी बन सकते हैं तो फिर मैं उनके लिए दो दो लाइन्स डिस्कस कर लूंगा आपसे। तो सबसे पहले हम लोग पाली को डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों जल्दी से देखिए पाली के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी कि <clears throat> जैसे हम जानते हैं, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, पाली पाली की जो समय कालखंड है पाली का वो पाँच सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईस्वी तक का माना गया है। और जो बौद्ध धर्म की प्रमुख भाषा, बौद्ध धर्म की प्रमुख भाषा वो भी पाली को बोला जाता है। तो पाली बोले बौद्ध धर्म की कौन सी प्रमुख भाषा थी, तो हम बोलेंगे पाली। ये भी क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा त्रिपिटक ग्रंथ, कौन सा ग्रंथ है ये? त्रिपिटक ग्रंथ की रचना भी पाली में हुई थी। अब त्रिपिटक ग्रंथ की रचना जब पाली में हुई तो इसके अंतर्गत इसमें तीन ग्रंथ आते हैं। कौन कौन से आते हैं बच्चों? एक आता है पहला विनय पिटक, आपने सुना होगा इसका नाम शायद कभी, विनय पिटक, ठीक है। दूसरा आपने देखा होगा तो विनय पिटक भी यही अपना पाली में ही लिखा गया है। उसके बाद है एक और सुत्त पिटक, सुत्त पिटक। क्वेश्चन आ जाए विनय पिटक की रचना किस भाषा में हुई है, तो बोलेंगे पाली। सुत्त पिटक की रचना किस भाषा में हुई है, तो ये भी बोलेंगे पाली। और लास्ट एक और है अभिधम्म पिटक, अभिधम्म पिटक, इसकी रचना भी किसमें हुई है? तो पाली में ही हुई है। ठीक है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक, इन तीनों की रचना भी पाली में हुई। ये त्रिपिटक ग्रंथ की रचना किस में हुई? पाली में हुई। बौद्ध धर्म की कौन सी प्रमुख भाषा है? तो बोलेंगे पाली है। और इसका जो समयकाल था वो कब से कब तक का था? पाँच सौ ईसा पूर्व से एक ईस्वी तक का बोला जाता है। पाली से इतने क्वेश्चंस फंस सकते हैं दोस्तों, इसीलिए मुझे लगा कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको बताना बहुत ज़रूरी है। ठीक, तो अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे थोड़ा सा प्राकृत के बारे में, ऐसी दो तीन लाइनें प्राकृत के बारे में शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो जैसा अभी हम लोगों ने पाली के बारे में पढ़, बारे में पढ़ा है, तो अब प्राकृत के बारे में पढ़ लेंगे कि प्राकृत का जो समय कालखंड था वो था एक ईस्वी से पाँच सौ ईस्वी तक का। और प्राकृत का जो समय काल है वो एक ईस्वी से पाँच सौ ईस्वी तक का है। और प्राकृत को बोला जाता है वो पाली बौद्ध धर्म की प्रमुख भाषा थी, ये जैन धर्म की प्रमुख भाषा है, जैन धर्म की प्रमुख भाषा थी। तो जैन धर्म की प्रमुख भाषा कौन सी बोली जाती है? तो हम बोलेंगे प्राकृत। और जितनी भी जैन साहित्य की रचना हुई, जैन साहित्य की रचना, ठीक है, जैन साहित्य की रचना तो वो भी प्राकृत में हुई। क्वेश्चन अगर आ जाता है जैसे कि जैन साहित्य की रचना इनमें से आ, किस आ, इनमें से किस में हुई थी, बोलेंगे ऑप्शन आपके पास आएंगे पाली, प्राकृत, अपभ्रंश या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप वहां पर जैन साहित्य की रचना के बारे में क्या बोलेंगे, या जैन धर्म की प्रमुख जो भाषा थी तो हम बोलेंगे वो प्राकृत। राइट ऑप्शन आप लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपने ये पढ़ा ही नहीं होगा तो आप इसमें राइट ऑप्शन लगाएंगे कैसे? दोस्तों आप लोग नोट्स बना रहे होंगे, जैसा मैंने पहले भी आपसे जब ये जो हिंदी भाषा और का इतिहास और संविधान से रिलेटेड जो भी जितने भी मैंने बोला था, मैं जितने भी वीडियोस बनाऊंगा उसमें आप नोट्स भी प्रॉपर उससे बनाते रहिएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि नोट्स आप बना रखे होंगे। इसके बाद लास्ट आती है पाली, प्राकृत। अब इसके बाद बोलेंगे हम अपभ्रंश। तो दोस्तों अपभ्रंश भी बहुत ही सिंपल है इसको पढ़ना। आपने पढ़ा होगा कि अपभ्रंश का समय कालखंड, अपभ्रंश तो पाली, प्राकृत, फिर उसके बाद अपभ्रंश है, जहां से प्राकृत का खत्म हुआ था समय कालखंड, वहीं से इसको हम अपभ्रंश को चालू करते हैं। और ऐसा माना जाता है कि पाँच सौ ईस्वी से एक हज़ार ईस्वी तक का जो समय कालखंड है वो अपभ्रंश का रहा है। और ये बिल्कुल ऑथेंटिक है, बिल्कुल भी इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। आप किसी भी आ, मतलब आप पेपर में आता है कि अपभ्रंश का समय कालखंड कितना था, तो आप पाँच सौ ईस्वी से एक हज़ार ईस्वी तक लगा के आइएगा, सौ परसेंट सही होगा, कहीं कोई गलत नहीं होगा। ठीक है, तो जैसे कि पाली थी बौद्ध धर्म की प्रमुख भाषा, प्राकृत थी जैन धर्म की प्रमुख भाषा, इसी तरीके से अपभ्रंश है। अपभ्रंश के बारे में बोला जाता है कि अपभ्रंश सभी धर्मों की प्रमुख भाषा थी।
सभी धर्मों की प्रमुख, या ऐसा बोला जाता है सभी धर्मों की कौन सी एक मुख्य भाषा थी, तो हम बोलेंगे उसमें अपभ्रंश, हाँ अपभ्रंश। और उसके बाद अगर बोलें कि अपभ्रंश में साहित्य की रचना हुई है तो बोलेंगे आदिकालीन साहित्य की रचना, आदिकालीन साहित्य की रचना, आदिकालीन साहित्य की रचना भी अपभ्रंश में ही हुई है। ठीक है दोस्तों, तो ये पाली, प्राकृत और अपभ्रंश के बारे में कुछ और ज़रूरी चीज़ें थी जो मैंने तब नहीं बताई थी, अब मुझे बताना थोड़ा सा उपयुक्त लगा तो मैंने मुझे लगा कि ये भी बताना चाहिए, इनसे भी क्वेश्चन फंस सकते हैं। जैसे क्वेश्चन आ जाए कि आदिकालीन साहित्य की रचना निम्न में से किसमें हुई, तो ऑप्शन में पाली, प्राकृत, अपभ्रंश या इनमें से कोई नहीं, ये चार ऑप्शन आते हैं, तो आप कौन सा लगाएंगे? आप लगाएंगे अपभ्रंश। ओके, या अपभ्रंश का समय कालखंड कोई पूछे कितना होगा, तो आप लगाएंगे पाँच सौ ईस्वी से एक हज़ार ईस्वी तक का। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम लोग एक नए टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, जो टॉपिक है आपका हिंदी और संविधान। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए अब हम पढ़ते हैं अपना नया टॉपिक जो hindi bhasha ka itihas और संविधान से ही है, चैप्टर से, तो वो है हिंदी और संविधान। अब हिंदी का हमारे संविधान में कहाँ जिक्र मिलता है या संविधान में भाषाओं का कहाँ जिक्र मिलता है, क्या होता है क्या नहीं, ये हम जानेंगे। तो भाषाओं का हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची में जिक्र मिलता है। कौन सी अनुसूची है भैया? तो दोस्तों ये आप याद रखिएगा, आठवीं अनुसूची। क्वेश्चन यहीं से बन जाता है कि संविधान की कौन सी अनुसूची में भाषाओं के बारे में जिक्र है, तो आपका आंसर होना चाहिए आठवीं अनुसूची में। और आठवीं अनुसूची के अंतर्गत कितनी भाषाएं ली गई हैं, तो टोटल है बाईस भाषाएं। दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि आठवीं अनुसूची के अंतर्गत लिखी ली गई हैं बाईस भाषाएं, जो हमारे संविधान में बाईस भाषाएं हैं आज तक मानी गई हैं। हमारी कोई राष्ट्रभाषा नहीं है, लेकिन हमारे संविधान में जो अलग अलग क्षेत्रों से रिलेटेड अलग अलग जितने भी स्टेट्स हैं उनसे रिलेटेड अलग अलग भाषाएं मिलती हैं। तो ऐसे कुल मिलाकर हमारे संविधान में बाईस भाषाओं के बारे में जिक्र है। लेकिन ये ऐसा नहीं था कि जब आज़ादी के बाद संविधान बना तो तुरंत ही ये बाईस भाषाएँ उसमें डाल दी गईं। ये कुल मिला के बाईस भाषाएं जो बनी, सबसे पहले बेटा कुल मिलाकर यहाँ पर आ, सबसे पहले चौदह भाषाएं थी। ठीक है, मैं यहाँ बत, बना देता हूँ एक थोड़ा सा अच्छा सा एक फिगर टाइप से बना देता हूँ।
सबसे पहले थी चौदह भाषाएं। एक मिनट, ये चार चरणों में जो आखिरी भाषाएं ली गई हैं वो चार चरणों में कुल पूरी बाईस भाषाएं ली गई थी। सबसे पहले टोटल भाषाएं थी हमारे पास चौदह, ठीक है। उसके बाद संविधान में एक और भाषा जोड़ी गई तो हो गई थी पंद्रह, ठीक है। इसके बाद संविधान में एक साथ तीन भाषाओं भाषाएं जोड़ी गई तो हो गई तो अठारह, अठारह। इसके बाद लास्ट में एट लास्ट चार भाषाएं और जोड़ दी गई हमारे संविधान में, तो कुल मिला के हो गई वो बाईस। ओके, इस तरीके से ये टोटल बाईस भाषाएं हैं। ये संविधान में सबसे पहले चौदह भाषाएं जुड़ी हुई थी, फिर एक भाषा जोड़ी गई, तीन भाषाएं उसके बाद, और चार भाषाएं सबसे बाद में जोड़ी गई हैं। तो अब आपको पता होनी चाहिए कि हमारे संविधान में जो टोटल बाईस भाषाएं हैं वो कौन कौन सी हैं। तो ये चौदह भाषाएं जो जोड़ी गई हैं इनको मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि जो सबसे पहले नई भाषा जुड़ी इन चौदह भाषाओं के बाद, उसका नाम था, वो भाषा कहलाई, रेड से लिखता हूं मैं, सिंधी। सिंधी भाषा बहुत से लोग जानते होंगे, ये भी हमारे यहाँ की भाषा है और ये संविधान में जोड़ी गई है, ठीक है। अब संविधान में कोई भी, जैसे किसी भी क्षेत्र की बोली को जोड़ा जा सकता है, वो एक हमारे संविधान की एक बाईस भाषा बन सकती है, बाईस भाषाओं में से एक बन सकती है। बस उसके लिए क्या होता है कि उस क्षेत्र के लोगों को प्रयास करना पड़ता है, वो अपनी डिमांड उठाते हैं, डिमांड उठा के वो चीज़ अपने जब पार्लियामेंट में पास होगी तो वो चीज़, वो भाषा को भी जोड़ दिया जाएगा। लेकिन इतना आसान नहीं होता है कि ये कोई भी भाषा जुड़ जाती है, ठीक। तो सिंधी भाषा थी जो चौदह भाषाओं के बाद में सबसे पहले जोड़ी गई थी। इसके बाद तीन भाषाएं एक साथ फिर से जोड़ी गई थी, जिसमें थी मणिपुरी, नेपाली, कोंकणी, जो हमारे कोंकण महाराष्ट्र का जो कोंकण क्षेत्र है, रीजन है, कोंकणी रीजन, कोंकण रीजन वहाँ बोली जाती है। तो ये तीन जो भाषाएं थीं ये पहले जुड़ी सिंधी, उसके बाद मणिपुरी, नेपाली और कोंकणी, ये तीन जुड़ी। इसके बाद जो चार भाषाएं जुड़ी वो थीं बोडो, डोगरी, संथाली। चलिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, बोडो, डोगरी, ठीक है, दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, हाँ ये लिखा हुआ है बोडो, डोगरी, फिर है आ, संथाली और एक थी मैथिली, संथाली, और लास्ट में थी मैथिली। अगर आपको ना दिखाई दे तो जो मैं बोल रहा हूँ आप उससे समझ सकते हो, ठीक है। बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली। थोड़ा सा मैं ऐसे कर देता हूँ, अब दिखाई दे रहा होगा। हाँ जी, तो ये थी आपकी टोटल मिला के ये थी आठ भाषाएं जो हमारी संविधान में बाद में जोड़ी गई हैं। ओके, लेकिन इससे पहले जो चौदह भाषाएं जोड़ी जा चुकी थीं उनके बारे में भी आपको पता होनी चाहिए वो कौन कौन सी थी। तो फटाफट से मैं वो लिख देता हूँ, तो वो मैं ब्लैक पेन से ही लिखूंगा। जो सबसे पहले संविधान में जब संविधान बन रहा था उस टाइम पे जोड़ी गई थी, तो वो कौन सी थी? सबसे पहली थी हिंदी, उर्दू, ठीक है, हिंदी, उर्दू, गुजराती, फिर मराठी। आप नोट्स बनाइएगा मेरे साथ साथ, मैं बोल रहा हूँ, लिखते जाइए। हिंदी, उर्दू, गुज, गुज, गुजराती हुई, मराठी हुई, इसके बाद जो है तमिल, तेलुगु, ये भी हैं, तमिल, तेलुगु, ठीक है। उसके बाद हमारी बंगाली, उड़िया, कन्नड़, ये सब कन्नड़, मलयालम, ये तो एक ही साथ चारों हम ले लेते हैं, कन्नड़ और मलयालम, ये टोटल मिला के अभी मैंने लिख दी है आठ। ओके, अब आठ इनके बगल में मैं लिख देता हूँ, आठ ये लिख चुकी हैं, छः मैं और लिख देता हूँ इनके बगल में, ठीक है। तो हिंदी, उर्दू, गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, इसके बाद हम लिखेंगे बंगाली, पंजाबी, पहले यहाँ लिखता हूँ पंजाबी, बंगाली, तो इस तरीके से हो गई आठ, दो, दस, चार और बची हैं। तो है असमिया, असम में बोली जाती है असमिया, ठीक है। असम के बाद हो गई हमारी उड़िया, उड़िया, एक है कश्मीरी, ठीक। तो इस तरीके से कितनी हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह। और एक लास्ट में और जो भाषा थी जो शुरुआत में ही जुड़ चुकी थी वो थी संस्कृत। इसको कैसे भूल सकते हैं हम, संस्कृत। ओके, तो आपकी स्क्रीन पर ये पूरी की पूरी आठ भाषाएं जो है वो दिखाई दे रही होंगी, ठीक है ना। तो जो सबसे आखिर में चार भाषाएं जुड़ी इनको, ये जो बोडो, डोगरी, संथाली और मैथिली, इनको आप लोग कोड बना के याद कर सकते हैं। इनका जो कोड होगा वो होगा इस तरीके से B D S M, B D S M बनाइए तो बोडो, डोंगरी, संथाली, मैथिली, ठीक है, ये जुड़ी हुई हैं लास्ट में। बी डी एस एम बनाइएगा तो आपसे पूछा जाए संविधान में जो सबसे आखिर में चार भाषाएं जुड़ी वो कौन सी थी, तो बोलेंगे बी डी एस एम, हमें कोड याद है। बी से हमारा बोडो, डी से हो गया डोगरी, सी एस से हो गया संथाली और एम से हो जाएगा मैथिली। ओके, उसके पहले तीन भाषाएं कौन सी जुड़ी थी, तो मणिपुरी, नेपाली, कोंकणी। उसके पहले जो भाषा जुड़ी सिंधी। ये सभी भाषाएं जो एक, तीन और चार ये जुड़ी थी संविधान में बाद में, ये आठ भाषाएं जुड़ी बाद में, लेकिन जब संविधान बन रहा था उस टाइम पे ये चौदह भाषाएं थीं जो जुड़ी हुई थी। इनके नाम मैं फिर से एक बार ले देता हूं आपके सामने, देखिए लिखिएगा जरूर। हिंदी, उर्दू, गुजराती, मराठी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, पंजाबी, बंगाली, असमिया, एक डंडा बना लो, असमिया, उड़िया, कश्मीरी और संस्कृत। ये चौदह भाषाएं आपके संविधान में पहले से जुड़ी हुई थीं, ठीक है। और यहाँ पर एक भाषा है जिसका जो हमारे इंडिया में जिसका बहुत ज़्यादा प्रचलन है, जो कि संविधान में उसका कोई लेना ही देना नहीं है, वो है एक अंग्रेजी। अब आप सबको पता होगा कि अंग्रेजी हमारे मुख्य तौर पर पढ़ाई भी जाती है, उसका यूज़ भी बहुत होता है। तो अंग्रेजी को संविधान में हमारे आठवीं अनुसूची में बोला यह गया था कि संविधान के हिसाब से, आठवीं अनुसूची के हिसाब से, कि अंग्रेजी एक सहायक भाषा है, भारत में सहायक भाषा के तौर पे यूज़ करी जाएगी, इस्तेमाल में लाई जाएगी। और कुछ सालों के बाद, लगभग ऐसे ही दस पंद्रह चौदह सालों के बाद, अंग्रेजी को आ, हमारे जो सिलेबस है, पढ़ाई के सिलेबस से और इस्तेमाल से हटा दिया जाएगा पूरी तरह से। तो अंग्रेजी को इन भाषाओं में, बाईस भाषाओं में नहीं रखा गया है। कोई पूछे बाईस भाषाओं में अंग्रेजी है तो आप बोलेंगे नहीं है, ठीक है। अब मैं बोलूँ जैसे कि भोजपुरी एक बोली है, पर क्या भोजपुरी उन बाईस भाषाओं में है जो हमारे संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत आती है? तो आप देख लीजिएगा, आपको कहीं भी भोजपुरी का जिक्र नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए भाई, तो ये क्वेश्चन है कि कौन सी भाषा हमारे संविधान के अंतर्गत सहायक भाषा के तौर पर यूज़ करी जाती है, जैसे ये क्वेश्चन है, तो आपका ऑप्शन पे कुछ भी हो आपको आंसर याद होना चाहिए और आप आंसर क्या लगाएंगे, अंग्रेजी हमारी सहायक भाषा के तौर पर यूज़ होगी, इस्तेमाल में लाई जाएगी, ठीक है। अब हिंदी भाषा का संविधान से आठवीं अनुसूची तो हमने ले ली, अब कौन सी अनुसूची में किस चीज़ का जिक्र है ये चीज़ भी हम दो मिनट में सीख लेते हैं। बहुत सिंपल सी चीज़ है, आप जान लो। चलो जो मुख्य मुख्य इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ कि कौन कौन सी हैं, मैं बोलूँगा और आप उनसे नोट्स बनाइएगा, ओके। तो जल्दी फटाफट देख लेते हैं और आज का चैप्टर the and हो जाएगा ये वाला पूरा, जो हिंदी भाषा और संविधान, hindi bhasha ka itihas और संविधान से पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा। चलिए फटाफट देख लेते हैं कि संविधान की आठवीं अनुसूची के अंतर्गत कौन से अध्याय में, कौन से चैप्टर में कौन सी बात लिखी है, ठीक है। तो ये सब हम अभी देखते हैं तुरंत के तुरंत।
दोस्तों देखिए कि जो हिंदी या फिर हम कहें कि संविधान में जो आठवीं अनुसूची में भारत की जितनी भी भाषाएं हैं उनका जिक्र किया गया है, तो संविधान के किस भाग में भाषाओं का जिक्र किया गया है, तो भाग बोलते हैं वो है भाग नंबर सत्रह। सत्रहवें भाग में या भाग सत्रह में भाषाओं का जिक्र किया गया है। अब संविधान के किस अनुच्छेद या किन अनुच्छेदों में भाषाओं का जिक्र किया गया है, तो ज़्यादातर लोग, जैसे क्वेश्चन आ जाता है कि संविधान के किस अनुच्छेद में भाषाओं का जिक्र किया है, बहुत से लोग जानते हैं अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, three forty three, but three forty three is for Hindi, है ना। हिंदी जो हिंदी के लिए है वो तीन सौ तैंतालीस माना जाता है, बट आ, सभी भाषाओं के लिए कुल मिला के अनुच्छेद हमारे हैं तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ इक्यावन, ठीक है, तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ इक्यावन तक जितने भी अनुच्छेद हैं उनमें सारी हिंदी के बारे मतलब सारी भाषाओं के बारे में जिक्र किया गया है, कौन सी भाषा है, उसका क्या काम है, क्या उसके नियम है, ठीक है। इसके बाद है अध्याय। तो कुल मिलाकर हमारे जो भाग सत्रह के अंतर्गत आते हैं चार अध्याय, जिनमें सारे के सारे अनुच्छेद कवर किए गए हैं। भाग सत्रह के अंतर्गत चार अध्याय आएंगे जिनमें ये तीन सौ तैंतालीस से लेकर तीन सौ इक्यावन तक के अनुच्छेद लिए गए हैं, उनमें सारी भाषाओं का जिक्र आता है। तो अब हम बारी बारी ये जो भाग सत्रह के चार अध्याय हैं इनमें कौन किस अध्याय में कौन कौन से अनुच्छेद आते हैं इसको सीखते हैं, और कौन से अनुच्छेद में क्या बात कही गई है वो भी सीखते हैं, ठीक है। और क्या इंपॉर्टेंट है उनमें से मैं वो भी आपको बताऊंगा, तो बेटा लास्ट तक बने रहिएगा। अभी मैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट जो आपके पेपर में फंस सकते हैं, मेनली आपका क्या है हिंदी का पेपर है, उससे रिलेटेड हिंदी की ज़्यादातर जानकारी आपको चाहिए। अब यहाँ पर तो पूरी बाईस भाषाओं का जिक्र है, उन बाईस भाषाओं से हमें कोई लेना देना नहीं है, लेकिन फिर भी जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता दूंगा, बताऊंगा पूरा ही, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उस पर आपको मेन फोकस करना है। आप नोट्स बना रहे होंगे, मैं बार बार कह रहा हूँ नोट्स बनाते चलिए, ये सब नोट्स में लिख लीजिएगा कि संविधान के किस भाग में, सत्रहवें भाग में भैया जिक्र है भाषाओं का, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक, और अध्याय कुल मिला के सत्रहवें भाग में चार अध्याय हैं। तो अब हम इन्हीं को थोड़ा सा डिटेल में, अभी ये छोटा स्वरूप है, अब इसको हम थोड़ा सा बड़ा खोल लेते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया था अभी आपको भाग सत्रह, भाग सत्रह के अंतर्गत कितने अध्याय हैं, तो चार अध्याय हैं, है ना भाई, चार अध्याय हैं। चलिए भैया, अध्याय वन, अध्याय एक, अध्याय दो, अध्याय तीन और अध्याय चार। दिख रहा होगा दोस्तों। चलो ये वन टू थ्री फोर थोड़ा सा अच्छा लगे इसके लिए मैं थोड़ा कलरफुल कर देता हूँ इसको, थोड़ा डिफरेंट कलर से, अलग कलर से ले लेते हैं इसको। तो भाग सत्रह के अंतर्गत चार अध्याय हैं, अध्याय एक, दो, तीन और अध्याय चार। अब जैसा मैं मैंने बताया था कि इन चार अध्यायों में टोटल पूरे अनुच्छेद आ जाते हैं, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेकर अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन तक। तो देखिए कौन से अध्याय में कौन से अनुच्छेद आते हैं, ये भी क्वेश्चन फंस सकता है कि अध्याय वन में कौन कौन से अनुच्छेद हैं, अध्याय दो में कौन कौन से हैं, अध्याय तीन और अध्याय चार में कौन कौन से अनुच्छेद हैं। तो फटाफट से देखिएगा उनको। अनुच्छेद शुरुआत कहाँ से, ये आपको पता है, तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ इक्यावन तक ये अनुच्छेद हैं पूरे। तो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस और अनुच्छेद तीन सौ चवालीस, दो दो चार छः तीन, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस और अनुच्छेद तीन सौ चवालीस ये अध्याय वन में आते हैं। इसके बाद है अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस, अनुच्छेद तीन सौ छियालीस और अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस, ये आते हैं अध्याय दो में। उसी प्रकार से अब यहां पर दो आएंगे, अनुच्छेद सैंतालीस खत्म हो गए, अड़तालीस, तीन सौ अड़तालीस, तीन सौ उनचास और बाकी के जो दो बचते हैं वो अध्याय चार में आते हैं, अनुच्छेद तीन सौ पचास और अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। ठीक है, तो दोस्तों कुल मिला के तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक टोटल नौ अनुच्छेद है, है ना दोस्तों। तो ये नौ अनुच्छेद में आप ऐसे याद करो कि अध्याय वन, एक अध्याय, दो अध्याय, तीन अध्याय, चार, इन चारों अध्याय में पहले, तीसरे और चौथे में दो दो अनुच्छेद हैं, बस दूसरा जो अध्याय है उसमें तीन अनुच्छेद हैं। अब आप क्रम से याद रखो, जैसे मैं आपको ट्रिक बताता हूँ, कोई बोले कि अनुच्छेद अध्याय एक से कौन कौन से अनुच्छेद स्टार्ट होते हैं, तो आपको इतना याद होना चाहिए तीन सौ तैंतालीस से स्टार्ट हैं, तो अध्याय वन में दो ही अनुच्छेद हैं, तो तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ चवालीस आपने याद कर लिए। अब अध्याय दो में आपको पता है तीन है। अब आपसे डायरेक्ट पूछता कि अध्याय दो में कौन से आते हैं अनुच्छेद, तो आपसे तुरंत आप दिमाग से निकाल दो कि अध्याय दो वाले हटा दो, यानी तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ चवालीस हटा दिए, तो बचते पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ छियालीस, तीन सौ सैंतालीस अध्याय दो में है। अब फिर नेक्स्ट तीसरा अध्याय जो अध्याय तीन में है वो दो अनुच्छेद फिर से आ गए। अब कौन से, सैंतालीस यहाँ खत्म होता तो भैया तीन सौ अड़तालीस, तीन सौ उनचास अध्याय तीन और तीन सौ पचास, तीन सौ इक्यावन अध्याय चार में आते हैं। लेकिन जो हमारे लिए मुख्यतः मेन इंपॉर्टेंट है वो ये है अध्याय एक।
अध्याय एक जो है ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। जल्दी से इसको देख लेते हैं, डिस्कस करते हैं, दो मिनट के अंदर इसको डिस्कस करके ख़त्म कर देते हैं। चलिए भाई, तो दोस्तों जैसा कि आपको आपके बोर्ड पे दिख रहा होगा कि अध्याय वन में दो अनुच्छेद थे, जैसे मैंने बताया अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस और अनुच्छेद तीन सौ चवालीस। मेनली हमारे लिए ये अध्याय वन ही पढ़ना था और सबसे जो उसमें भी इंपॉर्टेंट है वो है अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। कई बार आपका क्वेश्चन आता है, सिंपल एक ही लाइन लिखी होती है, हमेशा जो पूछी जाती है कि आ, आ, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, तो हम लोग सिंपली कहते हैं उसका आंसर होगा अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस। बट यहाँ आपको एक और चीज़ दिख रही होगी, तीन सौ तैंतालीस जो है, तीन सौ तैंतालीस भी तीन भागों में बटा हुआ है, तीन सौ तैंतालीस वन, तीन सौ तैंतालीस टू, तीन सौ तैंतालीस थ्री, या तीन सौ तैंतालीस ए, बी और सी, ये तीन पार्ट में बटा हुआ है। अब फटाफट देख लेते हैं इन तीनों के अंतर्गत क्या होगा। मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूँ, लिखूंगा तो थोड़ा बड़ा हो जाएगा, बट मैं बोलूंगा, आप नोट्स बना लीजिएगा। सबसे पहले अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस वन में क्या कहा गया है? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस वन में वही कहा गया है जो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। ये किस अनुच्छेद में कहा गया? तो अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में कहा गया। लेकिन उस अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस की कौन सा आ, पार्ट था? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस वन में कहा गया है संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। ओके, तो आपने ये नोट्स में लिख लिया होगा, आप जब वीडियो देखेंगे तो आप पॉज करके आराम से दो मिनट लेके लिख लीजिएगा। इसके बाद है तीन सौ तैंतालीस दो में क्या कहा गया है? तीन सौ तैंतालीस दो में भी बहुत सिंपल कहा गया, ये कहा गया कि संविधान लागू होने के पंद्रह वर्षों बाद तक, संविधान लागू होने से लेके पंद्रह वर्षों तक अंग्रेजी हिंदी की सहायक भाषा के रूप में कार्य करेगी। मैं फिर से बोल रहा हूं, आप एक बार ध्यान से सुनिएगा। अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के पार्ट दो में कहा गया है कि संविधान लागू होने के पंद्रह वर्षों तक, यानी लागू होने से लेकर पंद्रह वर्षों तक हिंदी की सहायक भाषा के रूप में कौन होगी? अंग्रेजी होगी। ये कहा गया तीन सौ तैंतालीस दो में। आपने नोट्स बना के लिख लिया होगा और याद करेंगे जरूर। अब तीन सौ तैंतालीस के तीन में क्या कहा गया? ये कहा गया कि अगर हमारी भारतीय संसद चाहे तो अंग्रेजी को सहायक भाषा के रूप में उन पंद्रह सालों के बाद आगे बढ़ाए, और अगर ना चाहे तो वो सहायक भाषा के रूप में अंग्रेजी को हटा भी सकती है। तो तीन सौ तैंतालीस के तीन में क्या कहा गया, फिर से सुनिए, कि अगर संसद चाहे तो अंग्रेजी को सहायक भाषा के रूप में रखना चाहे तो रखे, नहीं तो पंद्रह वर्षों बाद हटा भी सकती है। ये किसमें कहा गया था? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के तीसरे पार्ट में। ठीक है, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी तीन सौ तैंतालीस वन, ओवरऑल कहें तो तीन सौ तैंतालीस में ही है। दूसरा कि संविधान लागू होने के पंद्रह वर्षों तक अंग्रेजी की अंग्रेजी जो है हिंदी की सहायक भाषा के रूप में कार्य करेगी।
तीन में क्या कहा गया, अगर संसद चाहे तो अंग्रेजी को हिंदी भाषा की सहायक भाषा के तौर पर आगे रखे, जारी रखना है, नहीं चाहती है तो बिल्कुल ना रखे, ठीक, बिल्कुल हटा दे, ये हमारी संसद कर सकती है, ये कहा गया संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस के पार्ट थ्री में। अब तीन सौ चवालीस में क्या कहा गया है भैया, तीन सौ चवालीस में जो कहा गया वो ये कहा गया, सबसे पहले आप लिखिएगा, मैं बोलता हूं तो आप सबसे पहले लिखेंगे, इसमें दो पॉइंट कहे गए। पहला पॉइंट है राजभाषा आयोग का गठन कौन करेगा, राष्ट्रपति। लिख देता हूं, राजभाषा आयोग का गठन राष्ट्रपति करेंगे, राष्ट्रपति करेंगे। ओके, ये तो पहली बात कही गई। एक और बात कही गई, नोट्स में आप लिखिएगा जरूर। दूसरी बात ये आ, मतलब कही तो यही गई कि राजभाषा आयोग का गठन राष्ट्रपति करेंगे, और दूसरा राजभाषा आयोग के जो पहले आ, जो अध्यक्ष थे, राजभाषा आयोग जब गठित हुआ तो पहले अध्यक्ष इसके कौन थे, ये देखिए कई बार हम लोगों ने क्वेश्चन डिस्कस किया है, इसको कई बार डिस्कस किया है। ये हमारे कई अभी जो हम लोग जितने भी पेपर्स करते हैं ना, जो हमारे डेली लाइव क्लास छः से सात चलती थी, उसमें क्वेश्चन एक क्वेश्चन जरूर फंसता था कि राजभाषा आयोग के जो आ, पहले अध्यक्ष थे। अच्छा, सबसे पहले राजभाषा आयोग कब गठित हुआ, तो हुआ था उन्नीस सौ पचपन में। ये भी लिख लेना, ये भी क्वेश्चन फंसता है कि राजभाषा आयोग का गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ पचपन में। और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो कौन थे, वो थे B G Khare, I think यही थे, बी जी खरे। इसमें यहाँ डॉट लगा दो, शॉर्ट नेम है उनका, बी जी खरे। ओके, तो राजभाषा आयोग का गठन कौन करेगा, राष्ट्रपति करेंगे। उसके बाद इसकी स्थापना कब हुई थी राजभाषा आयोग की, उन्नीस सौ पचपन में, और इसके जो पहले अध्यक्ष थे वो थे बी जी खरे। ओके, चलिए, तो ये हमने जाना कि अध्याय वन में जो दो अनुच्छेद आते हैं तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ चवालीस, उन दोनों में क्या क्या बातें कही गई। अब हम लोग चलते हैं अध्याय दो की तरफ, फटाफट से देख लेते हैं जल्दी से। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए अध्याय दो में देखते हैं फटाफट से। अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस, तीन सौ छियालीस और तीन सौ सैंतालीस, तीन अनुच्छेद आते हैं। एक एक लाइन की बात कही गई है, सभी में देख लीजिएगा, जरा ध्यान से सुनिएगा। अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस में, जो कि अध्याय दो के अंतर्गत आता है, राज्य की राजभाषाओं का जिक्र मिलता है। क्या मिलता है? अगर आपसे पूछे कि राज्य की राज्य भाषाओं राज्य की राज्य भाषाओं का जिक्र कहाँ मिलता है, तो आप बोलेंगे अनुच्छेद तीन सौ पैंतालीस में। या संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य की राज्य भाषाओं का जिक्र मिलता है, तो आप बोलेंगे तीन सौ पैंतालीस में। ठीक है, तो नोट्स में आपने लिख लिया होगा। अब इसी तरीके से जो तीन सौ छियालीस है उसमें है राज्य के जितनी भी जो राज्य होते हैं, राज्यों के बीच, दो राज्यों के बीच पत्राचार की भाषा कौन सी होगी। ठीक है, जैसे उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच में जो पत्राचार की भाषा है उसका जिक्र मिलता है तीन सौ छियालीस में। तो आप तीन सौ छियालीस में क्या लिखेंगे कि राज्यों के बीच पत्राचार की भाषा, इसका जिक्र मिलता है तीन सौ छियालीस में। ठीक है, अब आता है तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस, जो अध्याय दो का अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस है, उसमें क्या कहा गया है ये भी आप लिख लीजिएगा। सिंपल सी बात है, उसमें कहा गया है यदि किसी राज्य की जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा, किसी राज्य की जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा ये चाहे कि उसके राज्य में बोलने वाली भाषा या उनके द्वारा बोले जाने वाली भाषा को उस राज्य की राज्य भाषा के तौर पे रख दिया जाए। जैसे महाराष्ट्र की राज्य भाषा बोलते हैं मराठी है ना, तो अगर किसी भी राज्य की जनसंख्या का एक बड़ा तबका ये चाहे कि जो उनके द्वारा बोले जाने वाली भाषा है उसको उस राज्य की राज्य भाषा बना दिया जाए, तो राष्ट्रपति इस पे विचार कर सकता है। कौन विचार कर सकता है? राष्ट्रपति। लेकिन वो तभी विचार करेगा जब किसी राज्य की एक बहुत बड़ी जनसंख्या, एक बहुत बड़ा तबका ये चाहे कि उनके द्वारा जा, बोले जाने वाली भाषा उनके राज्य की राज्य भाषा बना दी जाए। ये कहाँ लिखा है, इस पे विचार कौन करेगा? राष्ट्रपति। ये लिखा है पूरा पूरा अनुच्छेद तीन सौ सैंतालीस में। ठीक है, तो फटाफट से देखो, दो अनुच्छेद वहां निपट गए, तीन ये निपट गए हैं, दो तीन पांच चार और बचे हैं। जल्दी से हम दो मिनट में वो भी देख लेते हैं, अध्याय तीन और अध्याय चार के। चलिए तो बेटा देखिए फटाफट से तीन सौ अड़तालीस और तीन सौ उनचास जो अनुच्छेद हैं अध्याय तीन में लिखे गए, उनमें क्या कहा गया है। अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस में यह कहा गया है कि उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट एवं उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट की जो भाषा है प्रमुख वो अंग्रेजी होगी। यानी हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जो भी वर्किंग होगी वो किस में होगी? अंग्रेजी में होगी। तभी तो जो एक स्टेट के जो लोकल वकील होते हैं ना, वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जाके उनका केस तो वैसे ही नहीं ठहरता है, क्योंकि उनको आधे से ज़्यादा को तो अंग्रेजी आती ही नहीं है। समस्या यहीं पैदा होती है क्योंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की जितनी भी जो वर्किंग है वो किस भाषा में होती है? अंग्रेजी में। ठीक है, और अंग्रेजी में ज़्यादातर लोगों का हाथ तंग होता है, ज़्यादातर वकील वहीं गड़बड़ खा जाते हैं। तो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की जो मुख्य भाषा है वो कौन सी होगी? अंग्रेजी। और कहा कहा गया है? ये कहा गया है अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस में। ठीक है, और तीन सौ उनचास में ये कहा गया है यदि राजभाषा, राजभाषा नहीं जो हम लोग बोलते हैं राजभाषा, ठीक है, या अगर राजभाषा से संबंधित कोई भी प्रावधान हो, कोई भी प्रावधान है, कुछ भी बदल बदलाव करवाना है हमारी राजभाषा में या कोई भी काम करवाना है, तो राजभाषा संबंधी कोई भी प्रावधान हो तो उस पर माननीय राष्ट्रपति विचार कर सकते हैं। आपको इसमें अगर लिखना है अनुच्छेद तीन सौ उनचास में तो आप क्या लिखेंगे, जल्दी से लिखिएगा, यदि राजभाषा संबंधी कोई भी प्रावधान है तो उस पर राष्ट्रपति विचार कर सकते हैं या राष्ट्रपति की सहमति की जरूरत पड़ेगी। ओके, आप ऐसे भी लिख सकते हो कि राजभाषा संबंधी कोई भी प्रावधान है उसमें बदलाव के लिए किसकी सहमति की जरूरत पड़ेगी? राष्ट्रपति की। और ये किस अनुच्छेद में कहा गया है? अनुच्छेद तीन सौ उनचास में। और ये किस अध्याय में है? तो ये भाग सत्रह के अध्याय तीन में आता है, अनुच्छेद तीन सौ उनचास। ठीक है, अब फटाफट से देख लेते हैं हम भाग चार। भाग चार में जो अनुच्छेद है तीन सौ पचास और तीन सौ इक्यावन, हम उनको भी पढ़ लेते हैं अभी तुरंत के तुरंत। नोट्स आप उनके भी बनाइएगा। जी हाँ, तो दोस्तों अध्याय चार में जो भाग सत्रह का अध्याय चार है उसमें अनुच्छेद तीन सौ पचास और तीन सौ इक्यावन है। तो अनुच्छेद तीन सौ पचास में क्या लिखा गया है? अनुच्छेद तीन सौ पचास में लिखा है भारतीय अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान। जो भारतीय अल्पसंख्यक हैं उनकी भाषाओं के लिए विशेष प्रावधान, अल्पसंख्यकों के लिए विशेष प्रावधान का यहाँ पे भाग सत्रह तो पूरा हमारा अनुच्छेद तीन सौ पचास से तीन तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तो ये पूरे भाषाओं के लिए है। तो तीन सौ पचास में कहा गया है जो भाषीय अल्पसंख्यक हैं, मतलब ऐसे लोग जिन जो बहुत कम है जनसंख्या में, उनकी भाषा बहुत कम बोली जाती है, तो ऐसे भाषी अल्पसंख्यकों के लिए जो विशेष प्रावधान है वो तीन सौ पचास में लिखे गए हैं, अनुच्छेद तीन सौ पचास में। ठीक है, अब तीन सौ इक्यावन में क्या लिखा गया है? तो इन अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में लिखा गया है कि स, आ, हिंदी का प्रचार एवं प्रसार सभी को करना चाहिए। तीन सौ इक्यावन में लिखा गया है कि हिंदी का प्रचार और प्रसार के लिए हर भारतीय बाध्य है या हर भारतीय को हिंदी का प्रचार एवं प्रसार करना चाहिए, यह अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में लिखा गया है। तो दोस्तों आपने लिख लिया होगा। आ, ये सारे अनुच्छेद जो तीन सौ तैंतालीस, चवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, उनचास, पचास, इक्यावन, ये नौ अनुच्छेद हैं जो कि भारतीय संविधान की अठारहवीं अनुसूची के अंतर्गत हैं। भाग सत्रह है, टोटल अध्याय चार हैं। उन्हीं अध्याय चार जो चार अध्याय हैं, एक दो तीन चार, पहले अध्याय में दो अनुच्छेद, दूसरे में तीन, तीसरे में दो, चौथे में भी दो। तो ये सारे अनुच्छेद में क्या क्या बातें लिखी गई हैं मैंने आपको बता दी। मेनली जो आपका अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस और तीन सौ चवालीस है वो इंपॉर्टेंट है, और उसमें से भी तीन सौ तैंतालीस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तीन सौ तैंतालीस तीन पार्ट में है, ये जरूर अच्छे से पढ़िएगा। तो चलिए दोस्तों मैं अभी कुछ क्वेश्चंस आपको बोलता हूँ, जरा ध्यान से सुनिए। पहला क्वेश्चन है कि आ, भारतीय अनुच्छेद, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राजभाषा संबंधी जिक्र है, किन अनुच्छेदों में? तो आप आंसर में क्या लगाएंगे, आपका ऑप्शन क्या होना चाहिए? आप ऑप्शन चुनेंगे अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ इक्यावन तक। ओके, इसी तरीके से दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से मैं देख लेता हूं कि हाँ, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में किस बारे में वर्णन किया गया है? ये लिखा है सामने तीन सौ इक्यावन। अभी अभी तो बताया था कि हर भारतीय हिंदी के प्रचार और प्रसार के लिए बाध्य है, ये अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में कहा गया है। चलिए मैं दूसरा क्वेश्चन पूछता हूं कि अनुच्छेद तीन सौ अड़तालीस में क्या कहा गया। तीन सौ अड़तालीस याद करिएगा दोस्तों, आपने नोट्स बनाए तो आप देख भी सकते हैं। तीन सौ अड़तालीस में ये कहा गया है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की जो मुख्य भाषा है वो अंग्रेजी है, ये कहा गया है तीन सौ अड़तालीस में। चलिए दूसरा है क्वेश्चन कि पत्राचार की भाषा, पत्राचार की भाषा मतलब है राज्यों के बीच में पत्राचार की जो भाषा होगी वो कौन सी होगी, इसका जिक्र संविधान के किस अनुच्छेद में मिलता है। तो ये क्वेश्चन अगर आ जाए तो आप सीधे सीधे ठोक के आएंगे, अनुच्छेद तीन सौ छियालीस में मिलता है। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस थे। अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कुछ और चीज़ है, जल्दी से मैं बता देता हूँ आपको कि हम लोग अपना जो है चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाते हैं। चौदह सितंबर हमारा हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो चौदह सितंबर को क्या है, चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी राजभाषा के रूप में अपनाया गया था कि हिंदी हमारी राजभाषा होगी, राजभाषा ये चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था ऐसा। लेकिन ये जो मेनली लागू हुआ है या तीन सौ उन्नीस सौ पचपन से, अभी मैंने शुरुआत में ही बताया था आपको पूरी आठवीं अनुसूची उन्नीस सौ पचपन सब कुछ। उसके बाद है विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो दस जनवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि दस जनवरी दस जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था। और वो कहाँ हुआ था? दस जनवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था नागपुर में। तो इसीलिए दस जनवरी को हम विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, तो चलिएगा भैया, अब तो हो गई ये बहुत सारी बातें, और मुझे उम्मीद है कि ये चैप्टर जो hindi bhasha ka itihas और संविधान ये आपको पढ़ाया गया है, मज़ा आया होगा, पूरे मज़े के साथ आप लोगों ने पढ़ा होगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये पूरी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी और आपने याद करी होंगी। अब मैं फटाफट से आपको कल से डेली शाम को कम से कम दो दिन लगभग पचास से साठ क्वेश्चन ये हिंदी भाषा और इतिहास से संबंधित करवाऊंगा, लाइव क्लास में आपको करवाया जाएगा। तो देखते हैं किसने कितना पढ़ा, किसकी कितनी तैयारी है, ये पूरी प्रिपरेशन आपका वहाँ पे रंग लाएगी और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर था। तो दोस्तों I hope ये चैप्टर आपको पसंद आया होगा, मज़ा आया होगा। पूरा का पूरा चैप्टर अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ जितने भी ये चार वीडियोस मैंने मैंने ये चैप्टर पूरा ख़त्म किया है, उन चारों वीडियोस को पूरा देखिए। पसंद आए तो एक बार लाइक ज़रूर करिएगा और नोट्स आप प्रॉपर बना सकते हैं, ये भी मैंने आपको शुरू में बोला था कि नोट्स आप ऐसे ही बनाइए जैसे मैं आपको पढ़ाता जा रहा हूँ, आप नोट्स भी बनाते जाइएगा। ठीक है, तो I hope आपने बहुत मज़ा लिया होगा, समझ में भी आ गया होगा। पेपर में कोई भी क्वेश्चन फंसता है संविधान और भारतीय भाषा इतिहास संविधान से रिलेटेड जो मैंने आपको पढ़ा है, जितना भी पढ़ा है उससे आपका कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा। और अगर आप जितना भी क्वेश्चन पूछा जाता है आप उसको सही आंसर दे पाएंगे। I hope तो आपके एक या दो नंबर के जितने भी प्रश्न आते हैं पेपर में इससे चैप्टर से रिलेटेड जो भारतीय भाषा का इतिहास और संविधान, तो आप पूरे कर पाएंगे। तो मैं प्रतीक द्विवेदी अब आपसे विदा लेता हूं। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट चैप्टर में। अब नेक्स्ट चैप्टर का वीडियो जब आपको अपलोड करूंगा फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। I am signing off.